प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपनी इस YouTube channel Mobile par school में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों का बोर्ड एग्जाम बहुत ही पास आ गया है, बहुत ही कम समय रह गया है, तो अब आप लोगों को अपनी पढ़ाई पे एकदम से जुट जाना चाहिए और जितनी ज्यादा से ज्यादा हो सके आप अपनी पढ़ाई को टाइम देना चाहिए ताकि आप अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छा नंबर ला सकें। इसीलिए हम बोल रहे हैं आप हमारे चैनल Mobile par school को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस चैनल पर जो भी तैयारी कराई जाती है आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंच जाए और आप अच्छे से अच्छा नंबर ला पाए अपने बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए दोस्तों बताते हैं। देखिए दोस्तों, सामाजिक विज्ञान कक्षा 10, आज मैं आपको इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान विषय के कक्षा 10 का बहुत ही जो महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न है, जो कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, उनको मैं आज आपको इस वीडियो में कराने वाला हूं। मैं क्वेश्चन भी पढ़ूंगा और साथ में आपको चार ऑप्शन दूंगा। अगर आपको आंसर्स आते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर नहीं भी आते हैं तो हम आपको सारे आंसर्स बताते चलेंगे इस वीडियो में। तो आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, पहला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार है। निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है। जी हाँ, देखिए एक चीज आप लोग बोर्ड एग्जाम में जरूर ध्यान दीजिएगा। ज्यादातर बच्चे क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में पढ़ने में कंफ्यूज हो जाते हैं कि निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार है, मिट्टी का प्रकार है, उसमें नहीं वर्ड भूल जाते हैं। और कई क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि वो नहीं वर्ड भूल जाने के कारण पूरा का पूरा आंसर ही गलत करके चले जाते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। देखिए, निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है। देखिए ऑप्शंस चार दिए हुए हैं, काली, पीली, लेटराइट और सीमेंट। आप लोगों को आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में कि कौन सा इसमें से आंसर सही है। देखिए आपको पता है काली ये भी मिट्टी होती है, काली मिट्टी, पीली मिट्टी भी होती है, लेटराइट मिट्टी भी होती है, लेकिन सीमेंट जो है वो मिट्टी का प्रकार नहीं है। तो इसलिए जो है इसमें आपको जो राइट आंसर होगा वो होगा सीमेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, जो दूसरा प्रश्न है, भूमि एक डैश डैश संसाधन है। देखिए भूमि एक कैसा संसाधन है आपको बताना है। देखिए प्यारे बच्चों, इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, आप लोग इसमें आंसर जरूर बताइएगा कौन सा सही होगा। प्राकृतिक, मानव निर्मित, सौर ऊर्जा से निर्मित या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो भूमि है वो मानव तो बनाएगा नहीं, ये जो है एक प्राकृतिक, प्राकृतिक संसाधन है। तो इसमें कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, प्राकृतिक। देखिए प्यारे बच्चों आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है उसमें क्या है, देखिए निम्न में से कौन अजैवीय संसाधन है। निम्न में से कौन अजैवीय संसाधन है, अर्थात जो जैवीय नहीं है। देखिए ऑप्शन क्या क्या हैं आपके चार, चट्टाने, पशु, पौधे और मछलियां। तो इनमें से जो ये सब देखिए जैवीय हैं, केवल चट्टाने, ये चट्टान वाला ऑप्शन जो है यही एक ऐसा है जो कि अजीव संसाधन है, अर्थात अजैविक संसाधन है ये। तो इसलिए इसमें जो आंसर आपका करेक्ट होगा ये पहला होगा।
अजैव अजैवी जो संसाधन है वो चट्टाने हैं। प्यारे बच्चों, ऐसे ही आप बहुविकल्पीय प्रश्न अच्छे से अपने तैयार करते रहिए हमारे साथ में, और पक्का है आपके बोर्ड एग्जाम में इनमें से कई सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और आप अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छा नंबर प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल से जुड़े रहिए और अच्छे से अपनी पढ़ाई को मेंटेन कीजिए। देखिए जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो क्या है, कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? मृदा मतलब मिट्टी। कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी ज्यादा उपयुक्त है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप लोग बताइएगा। देखिए काली मिट्टी मतलब काली मृदा, लाल मृदा, जलोढ़ मृदा और लेटराइट मृदा। तो इसमें से जो राइट आंसर है आपका वो होगा काली मृदा। जो काली मिट्टी है प्यारे बच्चों वो कपास की खेती के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त मानी जाती है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, चिपको आंदोलन संबंधित है। चिपको आंदोलन जो है ये निम्न में से कितने संबंधित है? पहला है मृदा संरक्षण, दूसरा है वन संरक्षण, तीसरा है जल संरक्षण और चौथा जो है वो है वायु संरक्षण। तो जो इसमें से राइट आंसर होगा वो आपका होगा वन संरक्षण। ये जो वन संरक्षण वाला होगा ये आपका होगा राइट आंसर। चलिए प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, भारत में कितने प्रतिशत स्तनधारियों के लुप्त होने का खतरा है? भारत में कितने प्रतिशत स्तनधारियों के लुप्त होने का खतरा है? मतलब कौन से कौन कौन से ऐसे स्तनधारी हैं, कितने परसेंट यहाँ पे जो लुप्त होने के कगार पे हैं, अर्थात विलुप्त हो जाएंगे। जैसे डायनासोर विलुप्त हो गया था, उस टाइप से जो है विलुप्त होना उसे बोलते हैं, जो हमेशा के लिए चला जाए और उसकी कोई भी प्रजाति धरती पे ना बचे, उसे बोलते हैं विलुप्त होना। तो देखिए भारत में कितने प्रतिशत स्तनधारियों के लुप्त होने का खतरा है, आप लोग बताइए कमेंट करके। देखिए इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा बीस प्रतिशत, खा वाला। देखिए बीस प्रतिशत जो स्तनधारी हैं उनके लुप्त होने का खतरा है। देखिए प्यारे बच्चों आगे चलते हैं question number seven. Question number seven में क्या है, टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया? टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया, आप लोग बताइए। अगर आप लोग पढ़े हैं तो आंसर बताइएगा। देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर इसका राइट आंसर होगा। उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है टाइगर प्रोजेक्ट आरंभ किया गया। देखिए प्यारे बच्चों जो ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसलिए आप लोग इसको जरूर अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वो क्वेश्चन क्या है, देखिए सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? सुंदरवन आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। सु-, सुंदरवन जो ये नेशनल पार्क है ये किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा वेस्ट बंगाल, अर्थात पश्चिम बंगाल। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको एक करेक्ट करना रहेगा, वो होगा पश्चिम बंगाल। ये वाला क्वेश्चन तो आप लोग जरूर एकदम से रट डालिएगा, ये वाला बहुत बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
देखिए प्यारे बच्चों, ये वाला क्वेश्चन जो है ये भी कई बार पूछा जा चुका है और ये जीके की दृष्टि से भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कॉम्पिटिशन एग्जाम में भी कई बार आ चुका है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो जो विश्व में सर्वाधिक वर्षा है वो किस स्थान पर होती है? पहला ऑप्शन है मासिन राम, दूसरा ऑप्शन है चेन्नई, तीसरा है व्लादिवोस्टक, चौथा क्या है न्यूयॉर्क। तो देखिए प्यारे बच्चों, जो विश्व में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है तो उसका राइट आंसर होगा मासिन राम। मासिन राम के चेरापूंजी में, जो कि मेघालय में स्थित है, मेघालय राज्य में जो है वो मासिन राम स्थित है और यहाँ पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, भारत की पहली नदी घाटी परियोजना किस नदी पर बनाई गई? भारत की पहली नदी घाटी परियोजना किस नदी पर बनाई गई? चार ऑप्शन है, दामोदर, नर्मदा, कोसी, चिनाब। आप लोग बताइएगा कौन सा आंसर सही होगा। देखिए तो ये जो दामोदर वाला ऑप्शन है, दामोदर नदी पर बनाया गया, ये वाला आंसर जो है करेक्ट होगा। देखिए प्यारे बच्चों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, बहुउद्देशीय परियोजनाओं को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा? बहु बहुउद्देशीय परियोजनाओं को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा? देखिए चार ऑप्शन हैं। चार ऑप्शन क्या क्या है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे और अन्ना हजारे। इसमें जो राइट आंसर होगा वो ये होगा जवाहरलाल नेहरू, खा। देखिए तो जो खा वाला होगा वो होगा आपका राइट आंसर। देखिए प्यारे बच्चों, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्यारे बच्चों, हमने जितने भी क्वेश्चंस उठाए हैं इसमें से मोस्टली हमने बहुत ही जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हीं को उठाए हैं। तो आप लोग हमारे चैनल के साथ अच्छे से जुड़े रहिए और अच्छे से अपनी पढ़ाई पर अब लग जाइए, क्योंकि जितने भी मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ चांसेस बहुत ज्यादा है बोर्ड एग्जाम में आने की। आपका बोर्ड एग्जाम बहुत ही पास है, तो आप लोग जितना अच्छे से अभी पढ़ाई को देंगे अपना टाइम, उतना ही सही रहेगा आप लोगों के लिए बोर्ड एग्जाम में। देखिए प्यारे बच्चों, बारहवां क्या है, टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? टिहरी बांध परियोजना जो है देखिए पंजाब, गुजरात, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। तो जो उत्तराखंड है इसमें स्थित है। देखिए उत्तराखंड में जो है टिहरी बांध परियोजना स्थित है। तो चलिए प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है देखते हैं। सलाल बांध किस नदी पर बना है? देखिए सलाल बांध किस नदी पर बना है, चार ऑप्शन है आपके पास, बताइएगा कौन सा सही होगा। पहला ऑप्शन जो है महानदी, दूसरा ऑप्शन जो है चिनाब, तीसरा ऑप्शन जो है सतलुज और जो चौथा ऑप्शन है वो है कृष्णा। तो जो सलाल बांध है प्यारे बच्चों ये है चिनाब, चिनाब नदी पर बना हुआ है। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है, निम्न में से कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है?
कौन सा परिवहन साधन प्रमुख साधन है? ये तो हर बच्चे बच्चे को ही पता होगा, सड़क परिवहन। देखिए सड़क परिवहन जो है ये सबसे प्रमुख साधन है। आप लोग देखते होंगे रेल परिवहन भी आपको बहुत ज्यादा नहीं दिखेगा मोस्टली, लेकिन जो सड़क परिवहन है ये आपको हर जगह दिखेगा। सड़क तो हर जगह आपको बनी मिलेगी। वायु परिवहन, वायु परिवहन भी जल्दी नहीं दिखेगा, पाइप पाइपलाइन ये भी उतना नहीं, लेकिन जो सड़क परिवहन है वो आपको हर जगह दिखेगा, हर जगह सड़क बनी हुई है। देखिए निम्न में से कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है? ये तो कॉमन कॉमन सेंस का प्रश्न है, अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो आ जाएगा। देखिए चार ऑप्शंस हैं, आंतरिक व्यापार, अंतरराष्ट्रीय व्यापार, बाहरी व्यापार और स्थानीय व्यापार। तो जो अंतरराष्ट्रीय व्यापार है ये जो है दो देशों के, दो या दो से अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है, जो अंतरराष्ट्रीय व्यापार है। प्यारे बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हमने उठाए हैं इसमें, आप लोग बहुत ही अच्छे से तैयार कर लीजिएगा इन क्वेश्चंस को, क्योंकि बहुत ही ज्यादा चांसेस हैं आपके बोर्ड एग्जाम में इन क्वेश्चंस के पूछे जाने की। देखिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है? भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग नेशनल हाईवे कौन सा है? राष्ट्रीय राजमार्ग सबसे लंबा कौन सा है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, N H forty four, N H eight, N H eleven और एन एच एट्टी एट। तो जो राइट आंसर होगा N H forty four, N H forty four जो है वो आपका राइट आंसर होगा, नेशनल हाईवे फोर्टी फोर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये भी कई बार आ, आ चुका है बोर्ड एग्जाम में आपके। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस वस्तु का निर्यातक भारत नहीं है? भारत कौन सी चीज का निर्यात नहीं करता है? देखिए पहला ऑप्शन है कॉफी, दूसरा है उर्वरक, तीसरा है तंबाकू, चौथा है चाय। तो जो उर्वरक है, देखिए जो उर्वरक है इसका निर्यात भारत नहीं करता है। देखिए प्यारे बच्चों जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटीन, अंकलेश्वर, अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? देखिए अंकलेश्वर जो है भारत में एक जगह है, वो किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? देखिए पहला ऑप्शन है पेट्रोलियम, दूसरा ऑप्शन है तांबा, तीसरा है जस्ता और चौथा है यूरेनियम। देखिए प्यारे बच्चों जो अंकलेश्वर स्थान है वो पेट्रोलियम के उत्पादन के लिए बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। आप लोग हमारे चैनल Mobile par school को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि हम लोग आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड अगर कोई भी वीडियो बनाते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएं। उससे रिलेटेड जो भी चीजें हैं हम आपको बहुत ही अच्छे से आप तक पहुंचा देंगे। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो प्यारे बच्चों मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।